हेलो फ्रेंड्स, PHP-MySQL सीखने की सीरीज़ में आज हम लोग देख रहे हैं हमारा चैप्टर 8, जिसमें हम पढ़ेंगे how to underline text using CSS। Underline ही क्यों, टेक्स्ट पे हम बेसिक डेकोरेशन कैसे करेंगे इसको आज देखते हैं। मैं एक बार आपको रिकॉल करा दूं कि हम लोग जो सीरीज़ देख रहे हैं इसमें हम वेब एप्लीकेशन डेवलप करने के लिए PHP सीखना चाहते हैं और इस कोर्स में हम सबसे पहले पढ़ते हैं HTML, फिर CSS, फिर जावास्क्रिप्ट, फिर jQuery, PHP and MySQL। इसी सीरीज़ में हम इस वीडियो सीरीज़ को कवर कर रहे हैं। हमने HTML के वीडियोस इससे पहले देख लिए इस चैनल पे, CSS के अभी चल रहे हैं। आज हम चैप्टर 8 देख रहे हैं और इसके आगे फिर जावास्क्रिप्ट और ये बाकी की चीज़ें भी आएंगी। तो एक PHP application develop करने के लिए, कंप्लीट वेबसाइट डेवलप करने के लिए आपको इन सभी चीज़ों की नॉलेज की ज़रूरत पड़ती है। तो आइए सीखते हैं आज का topic, how to decorate text. Text decoration करने के लिए प्रॉपर्टी का नाम है text decoration, text hyphen decoration. अब टेक्स्ट हाइफन डेकोरेशन की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, या तो आप लिख सकते हैं नन, कि मुझे कोई डेकोरेशन इस एलिमेंट पे नहीं चाहिए, या फिर मैं आप लिख सकता हूँ ओवरलाइन, या लिख सकता हूँ लाइन थ्रू, या लिख सकता हूँ अंडरलाइन। आइए देखते हैं प्रैक्टिकल करके कि इन सब से फ़र्क क्या पड़ता है। तो मैं कोई एलिमेंट बनाता हूँ। सबसे पहले मैंने एक बेसिक कोड लिख लिया है HTML में, HTML tag लगाया, उसके अंदर हेड टैग और बॉडी टैग लिखा है। हम जानते हैं कि CSS की कोडिंग करने के लिए हमारे पास तीन तरीके होते हैं, external style sheet, internal style sheet और इनलाइन स्टाइल। तो सबसे पहले यहाँ पर जो तरीका हम यूज़ कर रहे हैं वो है इंटरनल स्टाइल शीट का, यानी कि स्टाइल टैग हम लिखते हैं हेड टैग के अंदर और इसमें एक टाइप एट्रीब्यूट हम लिखते हैं जिसकी वैल्यू हमें लिखना है text oblique CSS। Style tag को एंड भी कर देते हैं, ये स्टाइल टैग का क्लोजिंग हो गया। अच्छा, मैं कोई एलिमेंट बनाता हूँ, फॉर एग्जांपल मैंने एलिमेंट बनाया h1 और h1 में मैंने लिखा welcome, ठीक है। ये अभी मैंने कोई CSS कोडिंग लिखी नहीं है, तो अभी देखते हैं इसका आउटपुट किस तरीके से दिखाई देता है। ये मैंने इसको रिफ्रेश कर लिया, देखिए welcome screen पे दिखाई दे रहा है। अब मुझे ये करना है कि इस पर कुछ प्रॉपर्टी अप्लाई करता हूँ, तो मैं लिखूंगा h1 style tag के अंदर h1। h1 क्या हो गया, सेलेक्टर, जिसने इस एलिमेंट को सेलेक्ट कर लिया होगा, और करली ब्रैकेट के अंदर मैं प्रॉपर्टी के नेम और उसकी वैल्यू लिखूंगा। प्रॉपर्टी का नाम क्या है, टेक्स्ट हाइफन डेकोरेशन। ये प्रॉपर्टी की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, अभी फ़िलहाल बाय डिफ़ॉल्ट नन है क्योंकि इस पर कोई भी प्रॉपर्टी लगाई नहीं है, लेकिन अगर मैं लिखना चाहता हूँ अंडरलाइन, तो आप देख सकते हैं कि टेक्स्ट अंडरलाइन हो जाएगा। ये रिफ्रेश किया मैंने, आप देख सकते हैं टेक्स्ट अंडरलाइन हो गया। अब अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पर अंडरलाइन ना हो, लाइन नीचे की बजाय ऊपर दिखाई दे, तो हम इसकी जगह लिखते हैं ओवरलाइन। जब हम ओवरलाइन लिखेंगे तो लाइन आपको ऊपर दिखाई देगी, ये देख सकते हैं। इसी तरीके से एक और वैल्यू होती है लाइन थ्रू, तो हम यहाँ लिख के देखते हैं लाइन थ्रू क्या होता है। लाइन थ्रू में ये लाइन टेक्स्ट को काटते हुए बीच में से ड्रॉ होगी। अच्छा, अब, अब हम ये सोचते हैं कि नन कब लिखना होगा, यानी कब ऐसा, ऐसी ज़रूरत पड़ेगी कि यहाँ पर हम वैल्यू लिखें नन। देखिए कई बार क्या होता है कि मैं चाहता हूँ कि कोई भी डेकोरेशन उस पर ना हो, पर बाय डिफ़ॉल्ट तो कोई डेकोरेशन होता ही नहीं है। लेकिन आपको याद होगा एंकर, ये एंकर है, क्लिक मी, ठीक है। और यहाँ पर मैं कुछ यूआरएल लिख देता हूँ, जैसे मैंने लिखा एच आर ई एफ, मैंने लिखा W W W dot mysirg dot com, ठीक है। तो जब मैं क्लिक करूँगा तो ये साइट ओपन होनी चाहिए, है ना। तो देखिए क्लिक मी है। अगर मैं इस पर, अब ये बाय डिफ़ॉल्ट देखिए इस पर अंडरलाइन है, मैंने तो अभी कोई प्रॉपर्टी सेट नहीं करी। तो ये एंकर के अपने डिफ़ॉल्ट कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं कि ब्लू कलर में दिखाई देगा और अंडरलाइन होगी। इस पर क्लिक करूँगा तो मेरी साइट ओपन होनी चाहिए, पर साइट ओपन होने के लिए ज़रूरी है कि मैं आ, ये साइट देखिए कहाँ पे, ये ऊपर यूआरएल क्या दिख रहा है, ये मेरी डायरेक्टरी में कहीं ढूंढ रहा है साइट को। तो मुझे क्या लिखना ज़रूरी था, मुझे लिखना ज़रूरी है यहाँ पर H T T P colon double slash. लेकिन फिर फ़िलहाल मैं ऑनलाइन नहीं हूँ इसलिए ये साइट मुझे दिख नहीं पाएगी, पर अगर आप ऑनलाइन रहेंगे तो डेफिनेटली इस पर क्लिक करने से दिखेगी। तो फ़िलहाल तो ये बोल देगा कि पेज नॉट फाउंड, या देखिए ये कोशिश कर रहा है ओपन करने की, पर this web page is not available. Reason ये है कि मैं अभी इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं हूँ, ठीक है। एनीवे, पर इस पर मैं अंडरलाइन को हटाना चाहता हूँ, मुझे नहीं चाहिए अंडरलाइन। तो मैं क्या करूँगा, मैं CSS में एंकर पे प्रॉपर्टी सेट कर रहा हूँ और लिखता हूँ टेक्स्ट हाइफन डेकोरेशन और इसकी वैल्यू कर देता हूँ नन। अब आप देखिए इससे अंडरलाइन हट चुकी है। हमने इससे पहले कलर प्रॉपर्टी भी पढ़ी थी, तो हम लिख सकते हैं कलर और कलर कर देता हूँ मैं ग्रे। तो देखिए ग्रे कलर का दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से हमें टेक्स्ट डेकोरेशन कई बार नन भी करना पड़ता है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप इसे Like करिए। यदि आपको लगता है ये बहुत यूज़फुल है तो आप इसे Share भी करिए अपने फेसबुक वॉल पे, ताकि जैसे आपको फ़ायदा मिला है ऐसे बहुत सारे लोगों को भी फ़ायदा मिले। मुझे लगता है कि काफ़ी सारे लोग जिनको इंग्लिश में सीखने में दिक्कत होती है उन लोगों के लिए ये हिंदी में वीडियोज़ हैं तो काफ़ी काम आ सकते हैं कई लोगों के। दूसरा, ये पूरी सीरीज़ को कवर कर रहे हैं सिस्टमेटिकली, तो भी ये बहुत लोगों को पसंद आ सकते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि यदि आपने ये फेसबुक वॉल पे अपने Share किया तो कुछ लोग तो ऐसे होंगे ही आपके फ्रेंड लिस्ट में जिस, जिनको इससे फ़ायदा मिलेगा और वो भी आगे Share करेंगे तो काफ़ी लोगों तक ये वीडियो पहुँच पाएगा। तो मेरा मकसद यही है कि फ्री में एजुकेशन प्रोवाइड करें और सब तक ये वीडियोस पहुँच पाएँ ताकि सबको इसका लाभ मिल सके। आप मेरी वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं W W W dot mysirg dot com. इस वेबसाइट को अगर आप विजिट करेंगे तो आप वहाँ देखेंगे C, C plus plus, Java, P H P, data structure, D B M S या प्रोग्रामिंग एक्सरसाइज, कैंपस प्रिपरेशन, इन सब के वीडियोस आपको मिलेंगे, इन सब पे लिटरेचर आपको मिलेगा। तो आप इस साइट को ज़रूर विजिट करिए और बुकमार्क कर लीजिए इस साइट को, ताकि आपको जब भी ज़रूरत पड़ती है आप इस साइट को ओपन करिए और जो वीडियो आप देखना चाहते हैं देखिए। मैं रेगुलरली उसमें डेली वीडियोस अपलोड करता हूँ, उसकी जानकारी भी आपको इस साइट पे मिल जाएगी। अभी तक कितने वीडियोस अपलोड किए हैं उसकी जानकारी आपको सिस्टमेटिक मैनर में मिल जाएगी। तो जो आपको यूट्यूब पे ढूंढने में दिक्कत हो सकती है वो आपको वहाँ आसानी से ऑर्गेनाइज्ड वे में दिख जाएंगे। तो एक बार आप उस साइट को ज़रूर विजिट करिएगा। Thank you.